नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजन तिवारी और आप देख रहे हैं jyotishmantraa. आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि एक स्टूडेंट गूगल फॉर्म से अपना ऑनलाइन एग्ज़ाम कैसे दे सकता है, वो भी descriptive form वाला एग्ज़ाम। मल्टीपल चॉइस वाले एग्ज़ाम तो बहुत दिए होंगे, लेकिन आज मैं आपको बताने वाला हूं कि descriptive form में यानी जिसमें लिखना पड़े आपको, इस टाइप का एग्ज़ाम गूगल फॉर्म के थ्रू कैसे दे सकते हैं, ये आज मैं आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, अपने व्हाट्सएप पर जाएंगे जहाँ पर आपके टीचर ने question paper की लिंक आपको सेंड की होगी। चलिए देखते हैं। सबसे लास्ट में देखिए एक लिंक है, उस पर हम क्लिक करते हैं। देखिए यहाँ पे question paper आपको शो हो रहा है, pre mid term exam class tenth mathematics. Okay, यहाँ पे जो कुछ दे रखा है ईमेल एड्रेस ये सब कुछ लिखा, वो आपको यहाँ पे फिल करना है। अगर आपने ईमेल एड्रेस वहाँ डाला है तो फिल करना, अदरवाइज़ नहीं करना है। ठीक है, इसके बाद क्लास है, क्लास मेरे को यहाँ डालना है, क्लास टेंथ है मेरी, क्लास टेंथ मैंने डाल दिया। इसके बाद नेम ऑफ स्टूडेंट लिखा तो नेम ऑफ स्टूडेंट मेरा नाम डाल देता हूँ मैं। ओके, इसके बाद सेक्शन लिखा है, सेक्शन पे जाऊँगा, मेरा ए सेक्शन है तो ए सेक्शन डाल दिया। ओके, अब मैं नेक्स्ट को क्लिक करूँगा क्योंकि ये पेज मेरा फिल हो चुका है। अब मैं जाऊँगा नेक्स्ट पे, ये नेक्स्ट पे गया। फर्स्ट क्वेश्चन जो मेरे पास है वो क्या है, the angle of elevation of the top of, ये पूरा क्वेश्चन लिखा है। अब मुझे इस क्वेश्चन को descriptive form में देना है। अब descriptive form में मैं लिख तो सकता नहीं हूँ यहाँ पे, तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ आ रहा है एक एड फाइल, यानी मैं क्या करूँगा अपने पेज पे क्वेश्चन को सॉल्व करूँगा, उसकी एक फ़ोटो निकालूंगा, उस फोटो को मैं यहाँ पर ऐड कर दूंगा। तो मैंने फ़ोटो पहले से निकाल के रखी है। आप क्या करेंगे, आप एक एज अ स्टूडेंट जैसे ही क्वेश्चन देखेंगे, पहले आप कॉपी लेंगे, कॉपी पे क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे, फिर फोटो उसकी निकाल लेंगे और वो फोटो यहाँ जाके उसको अपलोड कर देंगे। तो मैं जाऊँगा एड फाइल पर, ये एड फाइल को क्लिक करा मैंने, देखिए यहाँ पे select file from your device, तो मेरे मोबाइल में जो भी फ़ोटो होगी उससे संबंधित क्वेश्चन से वो मैं निकाल लूँगा। यहाँ से गैलरी में जाके मुझे वो क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। ये देखिए ये क्वेश्चन है और मैं यहाँ से टिक करके उस क्वेश्चन को यहाँ पे अपलोड लिखा आ रहा है, यहाँ पे मैं अपलोड पे टिक करूँगा, क्लिक करूँगा तो ये देखिए अब अपलोडिंग चल रही है। चलिए एक क्वेश्चन मेरा कंप्लीट हो गया। मैंने यहाँ पे मेरे मैंने जो क्वेश्चन सॉल्व किया था वो मैंने अपलोड कर दिया है। अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाऊँगा। Polynomial with one term is called, यहाँ पे क्वेश्चन का डायरेक्ट आंसर पूछा है, यानी कि मुझे वन वर्ड में आंसर देना है कि ऐसा पॉलिनोमियल जिसका डिग्री कितनी हो, जिसमें वन टर्म हो उसको क्या बोलते हैं। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ मोनोमियल। अब ये क्वेश्चन कंप्लीट होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाता हूँ। यहाँ पे देखिए एक क्वेश्चन लिखा आ रहा है, what without using the table evaluate the following questions. ये क्वेश्चन का हमको आंसर निकालना है, तो इसको भी मुझे सॉल्व करके देखना पड़ेगा। तो फिर से मैं जाऊंगा, अपने सॉल्व करूंगा क्वेश्चन, और सॉल्व करने के बाद यहाँ एड फाइल पे जाऊंगा। ये एड फाइल पे गया, फिर से यहाँ आ रहा है सेलेक्ट फाइल्स, मैं इसको क्लिक करूँगा, फिर फाइल्स पे जाऊँगा, मेरे मोबाइल की गैलरी में जाऊँगा मैं, ये मोबाइल की गैलरी। अब ये सेकंड क्वेश्चन, ये है मेरे पास सेकंड क्वेश्चन, इसको मैं टिक करके इसको भी यहाँ अपलोड कर दूँगा।
चलिए ये क्वेश्चन भी मेरा कंप्लीट हो गया। इसमें भी मैंने फ़ोटो जो थी वो इसमें इंसर्ट कर दी है। अब लास्ट क्वेश्चन है मेरे पास, what is the value of pi. Pi की वैल्यू क्या होती है मुझे मालूम है थ्री, थ्री पॉइंट वन फोर होती है, तो मैं इसको क्लिक कर दूँगा थ्री पॉइंट वन फोर पे। देखिए मेरे सारे क्वेश्चन यहाँ हो चुके हैं। अब यहाँ पे देखिए सबमिट का बटन आ रहा है, तो मैं सबमिट को, सबमिट के बटन को क्लिक करता हूँ। कि जैसे ही मैं सबमिट के बटन को क्लिक किया है तो यहाँ पे आ गया है pre mid term exam your response has been recorded. मतलब आपने जो जितने भी क्वेश्चन किया है वो रिकॉर्डेड हो चुके हैं, यानी वो सारी जो चीज़ें थी जो आपने अपलोड की थी, जो कुछ किया था, वो आपके टीचर के पास पहुंच गया है। ठीक है, मतलब स्टूडेंट एंड पे ये वर्क पूरा हो चुका है। लेकिन अगर आप ये देखना चाहते हैं कि टीचर ने उसको किस प्रकार से देखा होगा, किस प्रकार से उसको, उसको चेक किया होगा, तो मेरे अगले वीडियो में आप ज़रूर देखेंगे। अगर ये वीडियो आपको समझ में आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल jyotishmantraa को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए विषय के साथ। तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।